दोस्तों, मेरा नाम है नौमान और Pasban Estate and Builders के प्लेटफार्म से आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। DHA वालों ने DHA valley की स्टेटमेंट लेने का तरीकाकार जो था उसको काफ़ी हद तक तब्दील कर दिया है। पहले ऐसा होता था, जो भी हमारे क्लाइंट्स आउट ऑफ सिटी में हैं, आउट ऑफ कंट्री में हैं और वो अपने, क्योंकि काफ़ी देर से मार्केट के साथ कट ऑफ होते हैं, तो उनके अकाउंट की स्टेटमेंट लेने के लिए वो हमें D Y O, D I, D Y I और या डी एच सी नंबर जो भी उनका होता था वो हमें बताते थे। हम वहाँ से DHA office में जाके वो नंबर बताने के बाद उनकी स्टेटमेंट कलेक्ट कर लेते थे और उसके बाद उसको जो भी करना होता था वो उसको कर लेते थे। लेकिन अभी ये हुआ है कि अब इस तरह से स्टेटमेंट नहीं इशू की जाएगी। आज 18 अप्रैल से ये चीज़ इंप्लीमेंट हो चुकी है। अब ये होगा कि किसी बंदे ने अगर किसी प्लॉट की स्टेटमेंट लेनी है तो उसको अपना एन आई सी साथ लगाना होगा। एक रिक्वेस्ट फॉर्म है जिसको account statement रिक्वेस्ट फॉर्म कहते हैं। ये रिक्वेस्ट फॉर्म भी मैं इंशाल्लाह वीडियो के साथ अपलोड कर दूंगा। इसके अंदर कुछ कवायफ हैं जिनमें registration number, name of allottee, name of collecting person, इस तरह से तीन चार चीज़ें और हैं, इन सबको फिल करना होगा। इसके साथ साथ अलॉटी का आईडी कार्ड की कॉपी साथ लगानी होगी। जो बंदा स्टेटमेंट लेने के लिए गया है उसकी आईडी कार्ड की कॉपी साथ लगानी होगी, उसके बाद जाके उसको स्टेटमेंट इशू की जाएगी। इस काम से जो काम करने वाले realtors हैं उनको काफ़ी हद तक प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, क्योंकि अगर एक बंदे ने दस स्टेटमेंट लेनी है तो उसको दस दफ़ा ये फॉर्म फिल करना पड़ेगा, उसके बाद अपने आईडी कार्ड की कॉपी लगानी पड़ेगी, दस बंदों की आईडी कार्ड की कॉपियाँ लेके साथ लगानी पड़ेंगी, फिर जाके ये उसको स्टेटमेंट मिलेगी। लेकिन इसके बावजूद मुझे लगता है कि ये DHA का बहुत अच्छा स्टेप है, इसके मार्केट में बहुत अच्छे जो हैं वो असरात आपको नज़र आएंगे। इसकी दो तीन रीज़न हो, मेरे ख्याल से इसकी दो तीन रीज़न हो सकती हैं जिसकी वजह से DHA ने इस स्टेप को इम्प्लीमेंट किया है। पहले नंबर पर तो ये है कि एक प्लॉट जब मार्केट में फ्लोट होता है तो दस बंदे उसकी स्टेटमेंट लेने के लिए DHA office में चले जाते हैं, जिसकी वजह से DHA office के ऊपर जो है काम का बर्डन वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। प्लॉट एक ही होता है, वो भी कभी सेल होता है कभी सेल के लिए मार्केट में नहीं होता, सिर्फ बंदे ने असेसमेंट के लिए मार्केट में दिया होता है, तो दस बंदे उसी की एक ही प्लॉट की स्टेटमेंट लेने के लिए चले जाते हैं, जिसकी कोई ख़ास रीज़न नहीं बनती। दूसरी रीज़न ये होती है कि जब इस तरह का प्लॉट मार्केट में आता है तो जो मार्केट के अंदर फ्रॉडी है या दो नंबर लोग मौजूद हैं, मैं अब किसी बंदे को यहाँ पे पॉइंट आउट नहीं कर रहा, लेकिन इस तरह की बहुत सारी एग्जांपल्स हमारे सामने हैं। जब एक अलॉटी ने किसी एक बंदे को अपने प्लॉट की स्टेटमेंट लेने के लिए कहा, सिर्फ ये देखने के लिए कि मेरे प्लॉट का क्या स्टेटस है, तो जो इस तरह के बंदे होते हैं उनके हाथ अगर ये स्टेटमेंट लग जाए तो वो ये स्टेटमेंट निकालने के बाद किसी से बयाना ले लेंगे, किसी से टोकन ले लेंगे, और बाद में जब वो कोर्ट कचहरी तक बात जाती है तो भुगतना अलॉटी को भी पड़ता है कि जी ये डी वाई आई नंबर आपने बताया था या डी एच सी नंबर आपने बताया था। तो जो प्रॉब्लम्स हैं उसमें फिर अलॉटी को भी साथ साथ वो घसीटते रहते हैं। इस चीज़ से बचने के लिए भी DHA ने ये स्टेप लिया हो जा सकता है, ये लिया होगा शायद, जहाँ तक मेरा ख्याल है कि जो भी अलॉटी हो उसको पता हो एटलीस्ट कि उसके प्लॉट की स्टेटमेंट किस बंदे ने ली है, ताकि अगर खुदा ना खासा कोई मसला हो तो वो उस बंदे से पूछ सके कि यार ये तो आईडी कार्ड की कॉपी मैंने आपको दी थी।
ये स्टेप तो DHA का काफ़ी हद तक बेहतर है, DHA की मार्केट भी बेहतर है, लेकिन इसके साथ साथ DHA की मैनेजमेंट को चाहिए कि वो अपनी दो तीन चीज़ें जो उनकी कमज़ोरियाँ हैं या जो या जो उनकी खामियाँ हैं उनको बेहतर करें। उसमें सबसे पहले नंबर पर जो इनका वेरिफिकेशन का प्रोसेस है वो इंतहाई इंतहाई स्लो सिस्टम है और वो काफ़ी लोगों के लिए डिस्टर्बिंग है, ख़ास तौर पर जो ओवरसीज़ के क्लाइंट हैं जिन्होंने डॉलर्स में पेमेंट की हुई है उनके लिए। उसकी तीन चार एग्जांपल्स हैं। मेरे बहुत करीबी जानने वाले मेरे दोस्त या मेरे क्लाइंट जिनको मैं कहूँ, उनके प्लॉट्स जिन्होंने वेरिफिकेशन अप्लाई की दिसंबर में, दिसंबर 2021 में, उनकी जो है वेरिफिकेशन वो तीन से चार महीने के अंदर कंप्लीट हुई। दिसंबर के शुरू में जिसने अप्लाई की उसकी मार्च के एंड पे जाके वो वेरिफिकेशन कंप्लीट हुई। वेरिफिकेशन तब भी कंप्लीट नहीं हुई, ओरिजिनल स्लिप उसके पास होने के बावजूद उसकी स्लिप वेरीफाई नहीं हुई, उसको वो दो लाख रुपए की पेमेंट दोबारा से करनी पड़ी और फिर जाके DHA ने उसके प्लॉट को जो है वो ट्रांसफ़र किया। इसके साथ साथ एक और मेरे एक दो दोस्त हैं, उनकी भी इसी तरह से जो है वेरिफिकेशन उन्होंने जनवरी में अप्लाई की, अभी मार्च ख़त्म हो गया, अप्रैल भी आधा हो गया, ख़त्म होने वाला है, अभी तक उनके प्लॉट की जो है वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं हुई। इसकी दो तीन रीज़न्स हैं। एक तो DHA का वेरिफिकेशन का जो स्टाफ है वो इंतहाई अनप्रोफेशनल है, वो लोगों को ख्वार करवाते हैं, वेरिफिकेशन बिल्कुल टाइम पे नहीं करते। इसके साथ साथ स्टाफ की कमी भी कहा जा सकता है। मैं अब सबको ब्लेम नहीं करता, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो DHA के स्टाफ के अंदर मौजूद हैं। DHA को चाहिए जिस तरह की उनकी बाकी मैनेजमेंट बहुत ज़बरदस्त है, अपने वेरिफिकेशन का जो डिपार्टमेंट है उसको भी बेहतर करें ताकि जो DHA के मौजूद क्लाइंट्स हैं उनके लिए, realtors के लिए काम करना आसान हो, उनके लिए जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉर्ट आउट किया जाए ताकि मार्केट के अंदर स्मूथली जो लोग काम करना चाह रहे हैं वो काम कर सकें। इंशाल्लाह हम with with the passage of time आपको DHA की मार्केट के बारे में इंशाल्लाह अपडेट भी करते रहेंगे, डेवलपमेंट भी आपको दिखाते रहेंगे और आपको ये बताते भी रहेंगे कि किस टाइम पे आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए और किस टाइम पे आपको इन्वेस्टमेंट निकाल लेनी चाहिए। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। आपके साथ मुलाकात होगी आगे आने वाली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।